question no.3 का हम करते हैं अब a face the cap used by the turks is shaped like the frustum of a core इसका diagram given है figure 13.24 if its radius on the open side is 10 cm and radius at the upper space is 4 cm and its slant height is 15 cm find the area of the material used for making it तो हमको material का area चाहिए ठीक है तो पहले cap का shape देख लेते हैं कि कहाँ का पर material required होगा ठीक है उसी से हम formula बना पाएंगे तो इनका जो टर्क का जो cap है वो ऐसा कुछ देवा है उपर तो close है ठीक है उपर पुड़ा close है नीचे से ये open है ये पार्ट जो है open है और इसका कहा रहा का if its radius on the open side is 10 cm मतलब ये चीज 10 है तो इसको हम आरवन ले लेते हैं एंड रेडियस अपर बेस इस 4 cm रेडियस अपर बेस तो ये होगे इसके आर टू ये पोट संट्वेटर and slant I is 15 cm स्विटीन होगी ये लोगी ठीक है अभी के रहा पाइंट अईड़ीयर्य अफ्टीयल यूस्टीयल का लगा एक तो ये जो चीज ये लोग मादेड लगे गा नहीं तो ये एरिया तो क्या वाजाएगा गा surface area of frustum और यह area of circle area of circle क्या होदा है पाई r square तो यहाँ पर r की जगे r2 है तो हम material required करेंगे तो material required is pi r2 square plus curve surface area formula से हमें मालूम है पाई r1 plus r2 into n तीक है अब पाई क्योंकि common आ रहा है तो मैं common ले सकता हूं पाई बाह ले लिया यह होगया r2 square plus r1 plus r2 l पाई होगया 22 by 7 r1 हमारे पास r2 का square r2 का square मतना 4 का square r1 plus r2 मतना 10 plus 4 L होगे 15 तो यह 4 4 16 10 plus 14 होगया हिये 14 12 15 14 into 15 15 06 210 210 plus 16 226 यह 210 तो लिख लेते हैं यह पे यह 22 by 7 होगया और यह जागा 22 by 7 into 226 ठीक है है अच्छा इसका अध्यक्रा पाई area of the making area of the material use for making it तो इसको multiply कर देते इसको divide कर देंगा तो आप चाहो तो इसको 20 में निकाल सकते हैं या फिर fractional mix fraction में निकाल सकते साथ हैं तो हम 22 x 226 कर लेता है 226 x 22 यह जाएगा 26 जा 12 12 24 और 15 24 यह भी वह जाएगा 254 27949 अब 4972 को 7 चे डिवाइड करना तो 7 7 7 जा 49 अब यह डारेक्ट 7 जो इतनी दुक्तर 0 7 7 7 7 9 72 पूरा जागा तो 7 कुछ घर बड़ा भाईया 4972 को 7 से डिवाइड गया 7 बंजा 7 7 2 जा नहीं 7 7 जा 49 और 7 10 जा 70 हो गया तो बज़ गया तो आंसर आ गया 7 1 0 2 by 7 तो इसका आंसर हो जाएगा 7 1 0 2 by 7 हम यह चाहते हैं कि हर इस्टूडेंट तक यह वीडियो पहुचे कमेंट करिए सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए धन्यावाद कर दो, कर दो आंसर दो